हेलो एवरीवन, चलिए स्टार्ट करते हैं रियल नंबर्स का एग्जांपल नंबर सिक्स। देखते हैं क्या है। Find the L C M and H C F of six and twenty by prime factorization method. हमें क्या करना है, यहाँ पे दो नंबर दे रखे हैं सिक्स और ट्वेंटी, उनके प्राइम फैक्टराइजेशन से हमें एल सी एम और एच सी एफ फाइंड out करने हैं। तो किस तरीके से करते हैं हम एल सी एम और एच सी एफ फाइंड, चलिए देखते हैं। सबसे पहला नंबर देखो यहाँ पे क्या दे रखा है, लिख भी देंगे हम यहाँ पे नंबर्स are, क्या क्या नंबर है हमारे पास, एक तो सिक्स दे रखा है, एक ट्वेंटी दे रखा है। तो प्राइम फैक्टराइजेशन से कहा तो सबसे पहले हम प्राइम फैक्टर ही कर लेते हैं। सिक्स किससे डिवाइड हो रहा है, टू से, टू थ्री जा सिक्स, फिर किससे हो रहा है थ्री से, थ्री वन जा थ्री। फिर हम क्या करेंगे, ट्वेंटी के प्राइम फैक्टर देखेंगे बच्चों, टू से डिवाइड करेंगे, टू टेन जा ट्वेंटी, फिर टू से जाएगा टू फाइव जा टेन, फिर हमारा फाइव पे जा रहा है फाइव वन जा फाइव। तो हमारे प्राइम फैक्टर क्या आ गए सिक्स के, टू मल्टीप्लाई थ्री, यही आए हैं बच्चों। और ट्वेंटी के प्राइम फैक्टर्स क्या आए हैं हमारे, two multiply two multiply five. ये बात हो गई क्लियर, प्राइम फैक्टर्स आ चुके। अब बात करते हैं अपनी एच सी एफ की और एल सी एम की। एच सी एफ का एक्चुअल मीनिंग क्या होता है, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। जो दोनों में कॉमन फैक्टर हो उसको हम क्या कहते हैं, एच सी एफ। तो दोनों में कॉमन क्या है बच्चों, ओनली टू है। टू ऊपर वाले के कॉमन फैक्टर्स में, ऊपर वाले के फैक्टर्स में भी है और नीचे वाले में भी है, और कोई ऐसा फैक्टर नहीं है जो दोनों में प्रेजेंट हो। तो एच सी एफ क्या हो गया यहाँ पे, ओनली टू। एल सी एम क्या होता है हमारा, lowest common multiple. Lowest common multiple मतलब बच्चों जो दोनों में कॉमन है उसको लेंगे वन टाइम्स, और बाकी जो फैक्टर्स बच गए उन सबको भी लिखेंगे। ऊपर वाले से क्या बच गया हमारा थ्री, नीचे वाले से टू और फाइव बचा है, तो मल्टीप्लाई टू मल्टीप्लाई फाइव। तो क्या आ गया यहाँ पे, टू थ्री जा सिक्स, टू जा ट्वेल्व मल्टीप्लाई फाइव, और ट्वेल्व फाइव जा क्या हो गया हमारा सिक्सटी। तो एल सी एम आ गया हमारे पास सिक्सटी और एच सी एफ आ गया हमारा टू। समझ में आ गई बात, क्लियर है? कोई भी दिक्कत लगे मैं हेल्प जरूर करूंगा, आप भी चैनल को सपोर्ट कीजिए। और शॉर्टकट मेथड पढ़ना बंद करो, जो भी टीचर आपको शॉर्टकट तरीके से क्वेश्चन कराता है उसको आप देखना भी बंद कर दो, ठीक है। प्लीज मैं आपको इजीली अच्छे से सजेस्ट कर रहा हूं क्योंकि उससे नंबर कटेंगे आपके। तो चैनल को वही पढ़ो, वहां से ही पढ़ो जैसे आपको प्रॉपर वे समझाया जाए कि एग्जाम में कैसे करके आना है, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखना। Thank you students for watching NexaClasses video.